हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में आपको मैं अपर सर्किट कैसे लगता है दिखाऊंगा Live market में। अब जैसा कि दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं, ये जो कंपनी है इसमें दो दिन से अपर सर्किट लग रहा है। आज भी इस पे एक सौ दो रुपये पे अपर सर्किट लगेगा। यहाँ पे अभी आप प्राइस देख रहे हैं, चल रहा है एक सौ एक रुपया समथिंग पैसा यहाँ पे अभी चल रहा है। जैसे एक सौ दो रुपया जाएगा यहाँ पे अपर सर्किट लग जाएगा। तो आपको मैं Live market में दिखाऊंगा दोस्तों। और दोस्तों आप यहाँ पे क्लियर कट में देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे बत्तीस सौ रुपया केवल लगाया हुआ है और जो मेरा यहाँ पे प्रॉफिट बन रहा है छः हज़ार नौ सौ कुछ रुपये यहाँ पे बन रहा है। परसेंटेज पहले आप देखिए कि कितना परसेंटेज यहाँ पे प्रॉफिट हमें देखने को मिल रहा है। दो सौ पंद्रह परसेंट का प्रॉफिट यहाँ पे बन रहा है दोस्तों। और जो मेरा यहाँ पे बत्तीस सौ रुपया लगा हुआ है यहाँ पे तीन गुना से ज़्यादा भी हो चुका है। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि छः हज़ार नौ सौ रुपया लगभग यहाँ पे बन रहा है और मैंने यहाँ पे बत्तीस सौ रुपया लगाया हुआ है। तो यहाँ पे जो पैसा है तीन गुना से भी यहाँ पे ज़्यादा हो चुका है। प्राइस पे जो मैंने लिया था वो बत्तीस रुपये पे प्राइस पे लिया था, जो यहाँ पे अभी प्राइस चल रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक सौ एक रुपया प्राइस चल रहा है। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि कितना ज़बरदस्त यहाँ पे रिटर्न हमें देखने को मिल रहा है। दोस्तों मुझे ipo मिला था जिसमें मैंने सेल कर दिया था बाकी शेयर, और केवल मैंने सौ शेयर यहाँ पे छोड़ा था। और यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं सिर्फ यहाँ पे सौ शेयर में कितना अच्छा यहाँ पे प्रॉफिट बन रहा है। और दोस्तों अगर मैं पूरा यहाँ पे छोड़ दिया होता तो लगभग मुझे यहाँ पे लगभग तीस से पैंतीस हज़ार का प्रॉफिट देखने को मिलता। सिर्फ मैंने दस हज़ार के प्रॉफिट में बुक कर लिया था और बाकी मैं सौ शेयर केवल छोड़ा था, इसकी वजह से यहाँ पे सौ शेयर में इतना प्रॉफिट बन रहा है। दोस्तों कंपनी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है, इसकी वजह से इसमें अपर पे अपर सर्किट लग रहा है। और यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं अभी मार्केट में यहाँ पे सौ रुपये के ऊपर नीचे ऊपर कर रहा है। आज यहाँ पे लगेगा अपर सर्किट, क्योंकि मार्केट में थोड़ा यहाँ पे बाहर देखने को ज़्यादा मिल रहे हैं और सेलर यहाँ पे थोड़ा कम है। धीरे धीरे करके जैसे यहाँ पे बायर ज़्यादा हो जाएंगे और सेलर जब कम हो जाएंगे तो यहाँ पे अपर सर्किट लग जाएगा। अपर सर्किट आप यहाँ पे देख सकते हैं एक सौ दो रुपये दिखा रहा है। तो एक सौ दो रुपया जैसे ही पहुँचेगा वहाँ पे अपर सर्किट लग जाएगा, उससे ऊपर नहीं जाएगा क्योंकि इसका लिमिट होता है। तो लिमिट एक सौ दो रुपये का है दोस्तों। तो इस तरीके से आप दोस्तों देख सकते हैं कि मार्केट में जब भी आप ipo अगर अप्लाई करते हैं, अगर आपको ipo का शेयर मिल जाता है तो थोड़ा बहुत आप शेयर को रोक सकते हैं, होल्ड कर सकते हैं और प्रॉफिट भी थोड़ा बहुत बुक कर सकते हैं, क्योंकि मार्केट में ऊपर भी जाता है शेयर और नीचे भी जाता है। क्या पता ऊपर ना जाए नीचे चला जाए तो आपका पूरा प्रॉफिट चला ना जाए। तो इसलिए आपको कुछ शेयर को रोक लेना चाहिए। जैसे आप देख सकते हैं कि मैंने सिर्फ यहाँ पे सौ शेयर रोका था और सौ शेयर में मेरा सात हज़ार का लगभग प्रॉफिट बन रहा है और बाकी जो मैंने शेयर सेल किया था लगभग दस हज़ार का प्रॉफिट मैंने बुक कर लिया था। तो टोटल मुझे समझ लीजिए कि अभी सत्रह हज़ार का प्रॉफिट देखने को मिल रहा है दोस्तों।
अभी दोस्तों आप टाइम देख सकते हैं, अभी नौ बज के अड़तालीस मिनट हुआ है। अभी मार्केट का ओपन हुआ एक घंटा भी नहीं हुआ है, तो इसकी वजह से धीरे धीरे मार्केट ऊपर जा रहा है।
और सेलर आप देख सकते हैं धीरे धीरे कम हो रहे हैं, बायर्स यहाँ पे सतहत्तर परसेंट हो चुके हैं। तो जैसे मार्केट में सेलर कम हो जाएंगे और बायर बढ़ते हुए जाएंगे तो हंड्रेड परसेंट बायर दिखने लगेंगे और सेलर जीरो परसेंट हो जाएंगे। तो यहाँ पे अपर सर्किट लग जाएगा। आपके सामने आप देख सकते हैं कि मार्केट में ये प्राइस चल रहा है एक सौ एक रुपया तीस पैसा भी चल रहा है। तो जैसे यहाँ पे सत्तर पैसा और ऊपर जाएगा तो यहाँ पे अपर सर्किट लग जाएगा। और यहाँ पे जो मेरा प्रॉफिट है टोटल यहाँ पे छः हज़ार नौ सौ तीस रुपया भी दिखा रहा है। तो टोटल ये सात हज़ार पे जाके रुक जाएगा, क्योंकि एग्जैक्ट जो आएगा सात हज़ार आएगा एक सौ दो रुपये पे। तो सिंपली आप यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों कि मार्केट में धीरे धीरे करके ऊपर ही जा रहा है। अपर सर्किट लगने में ज़्यादा डिस्टेंस नहीं है, सिर्फ यहाँ पे पचास पैसे का यहाँ पे आ रहा है डिफरेंस। जैसे ही मार्केट एक सौ दो रुपये पहुँचेगा तो अपर सर्किट लग जाएगा। मैं आपको लाइव दिखाऊंगा दोस्तों, तो वीडियो में बने रहिएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा दोस्तों। दोस्तों आपको इस तरीके का वीडियो आपका मिलता रहेगा। अगर आप option trading करते हैं तो option trading से रिलेटेड वीडियो भी मैं लाता रहता हूं और आपको नॉलेजेबल वीडियो आपको मिलता रहेगा इस चैनल पे। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा दोस्तों, भूलिएगा मत।
दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो कि एक ही दिन में केवल बीस परसेंट ये शेयर ऊपर चढ़ चुका है। एक दिन में ही बीस परसेंट का रिटर्न ये दे रहा है। बाकी दोस्तों रोज़ अपर सर्किट लग रहा है, तो इसमें काफ़ी अच्छा रिटर्न यहाँ पे देखने को मिल रहा है। और दोस्तों अभी आप यहाँ पे देख सकते हो कि एक सौ एक रुपया अस्सी पैसा चल रहा है। और यहाँ पे दोस्तों अभी आप यहाँ पे देख सकते हो फाइनली यहाँ पे ये अपर सर्किट लग चुका है। सिंपली आप यहाँ पे देख सकते हो एक सौ दो रुपये पे प्राइस जाके अटक चुका है, यहाँ पे रुक चुका है। जब अपर सर्किट लग जाता है तो यहाँ पे प्राइस चलना बंद कर देता है, क्योंकि यहाँ पे जो बायर हैं फुल हो गए होंगे और जो सेलर हैं वो जीरो हो गए होंगे। दोस्तों मैंने कहा था कि आपको मैं Live market में अपर सर्किट कैसे लगता है दिखाऊंगा, जो मैंने दिखा दिया दोस्तों। अब चलिए मैं यहाँ पे दिखाता हूँ कि यहाँ पे हंड्रेड परसेंट बायर यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं और जो सेलर यहाँ पे जीरो देखने को मिल रहे हैं। तो इस तरीके से जब अपर सर्किट लग जाता है तो जो बायर होते हैं हंड्रेड परसेंट दिखाई देने लगते हैं और जो सेलर होते हैं जीरो परसेंट दिखाई देने लगते हैं। इसका मतलब होता है कि यहाँ पे केवल बायर उपलब्ध हैं, सेलर यहाँ पे उपलब्ध नहीं है, यानी कोई सेल नहीं करना चाहता है, सब लोग यहाँ पे बाइंग ही करना चाहते हैं। तो यहाँ पे आप बाई भी नहीं कर सकते हैं जब तक यहाँ पे अपर सर्किट हटेगा नहीं। तो इस तरीके से दोस्तों मार्केट में अपर सर्किट लगता है। आशा करता हूँ वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा।
वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। जय हिंद, जय भारत।